वाड़ी परिसर में हर्षोल्लास के साथ गणेश प्रतिमा का विसर्जन किया गया। हर वर्ष अनंत चतुर्दशी के दिन गणपति बापा की मूर्तियों का विसर्जन होता है। गणेश चतुर्थी के दिन 10 दिनों के लिए रखी जाने वाली गणेश प्रतिमाओं का बहते हुए जल में अनंत चतुर्दशी के दिन विधि विधान से विसर्जन किया जाता है। गणेश चतुर्थी के दिन जिस हर्षोल्लास के साथ गणपति बापा को अपने घर में लाते हैं, उनकी विधि विधान से 10 दिनों तक पूजा करते हैं। ठीक उसी प्रकार आनंदपूर्वक विघ्नहर्ता गणेश जी को विदा भी किया जाता है और उनसे फिर अगले वर्ष आने की प्रार्थना की जाती है ताकि वे हमारे सभी कष्टों और संकटों का नाश करें। इस वर्ष कोरोना महामारी के कारण कम संख्या में ही लोग विसर्जन के लिए तालाब पर गए। बहुत से लोगों ने अपने घर पर ही विसर्जन किया। ऐसे ही वाड़ी के ट्रांसपोर्ट व्यवसायी सुशील शर्मा ने परिवार के साथ अपने घर पर गणेश प्रतिमा का विसर्जन किया। INBCN के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।